आपको मेरा फिस कुछ जादा ही पिंक नहीं लग रहा है तो मैं आपको बता दू कि आज का वीडियो होने वाला है डी आई वाई लिप टिंट एंड चिक टिंट पे अगर आप बचाना है मैंने कि डी आई वाई टिंट किस चीज से बनाया है आप यह वीडियो लाज टक देखें अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है आपके लिए हल्फूल होता है तो डोंट प्रोगेट टो लाइक और शियर माई वीडियो विडियो विद यो फ्रेंज अगर आप मेरे चैनल पे नहीं आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिलक LET'S STARTIP सो गई यहां हम लेंगे चुकंधर इसे हम पेले अच्छे से करेंगे कर लेंगे ता कि विद् of the dirt है था निकल जाए थे इंद ग्रेंगे से थाकि इसा जूस निकाले मे में लिएME हो तो या हम इसका यहाँ जूस निकाल रहे हैं आप मेरा हाथ देखके बिलकुल ना डरें इसे मैं क्लीन कर लूँगे अच्छे से यह नो चुकुंदर हमारे लिए कितना अच्छा होता है हमारे बॉड़ी के लिए भी इसका जूस निकल चुका है बट अभी यह बहुत ही पतला है तो इसे हम थोड़ा पकाएंगे इसे मैं मेडियम आज पच्छे से पकाऊंगी ताकि इसकी जो टेक्च्चर है वो हलका सा थीक हो जाए इसका जो कच्छरा बचा आप उसे फेके ना उसे धूप में सुखा के आप अच्छे से उसे पाउडर बना ले और आप उसे एजब ब्लश पाउडर ब्लश अप्लाई कर सकते हो तो या गैस देखिए हमारा जो टेंट है वो हलका सा थिक हो चुका है बट इसे हम और हलका थिक करेंगे इसमें हम आड करेंगे यह सीरम मेरे पास यह है आप चाहे तो आप ग्लिसरीन या कोई ओयल भी इसमें डाल सकते हैं उससे क्या होगा हमारे फेस पे यह थोड़ा थोड़ा सा क्योंकि मेने पास थोड़ा सा ही ते तेंट है इसलिए मैं थोड़ा एड कर रही हूं आप अपनी कॉन ठीठी के हिसाब से आड करें इससे जो हमारा तेंट है वो थोड़ा और ठीक होगा इसका टेक्शन तो से अच्छे से मिक्स करना है हमें को अंगाइज आप इसका कलर देख सकते हैं इसका आप इसे अगर अपने चिक्स और लिप्स पर अप्लाइब करोगे तो यह बहुत अच्छा कलर देगा और आपके लिपस और चिक्स को इसे हमें ग्सक्राइब आपके जा Southern आपको भी दिखाती हूं आप देख रहे हूँ अब मैं अपने फिंगर की हेल्ट से इसे ब्लेंड कर लूँगी आप देख सकते हो आप देख सकते हो एक साइड नहीं किया है अब बारी आती है लिप्स की तो मैं इसे अच्छे से अप्लाई कर लेती हूं और मैंने सेम यह बर्ट की हेल्ट से अप्लाई किया है and then मैं इसे अपने finger की help से अच्छे से blend कर रही हूँ yeah so थोड़ा सा मैं अपने nose पे भी apply करूंगे for the natural look so yeah guys this is the final so आप इस lockdown में ये DIY जरूर ट्राई करें and मुझे comment box में बताएं कि आपको ये कैसा result मिला so अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है helpful होता है तो मेरे वीडियो को like share करें और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूले and bell button को press करना बिल्कुल ना भूले बाई गाइस टेके